हलो दोस्तो मैं प्रशान्थ आप सभी का अपने यूटूब चैनल एक क्वीटी टू कॉम्डीटी में स्वागत करता हूं तो आप लोग के तरब से बहुत सारे और वेगलर बिस्किस पर कोईरी जाते रहते हैं किसा रहां इंट्वाड एक लिए स्टॉक सेलेक्शन कैसे करें तो यहां पे अगर आप इंट्वाड एक ट्वेडिंग करते हैं तो सबसे इंपोर्टेंट और पहला स्टेप होता है स्टॉक सेलेक्शन यहां पे आप एकजांपल के तुरू समझ सकते हैं आप कितना भी अच्छा घर बना लो अगर उसका बेस मजबूत नहीं है तो प्रॉफिट बनाके नहीं दे सकता है वहां पे आपको नुकसान उठाना परेगा तो इंट्वाडे ट्वेडिंग में सबसे पहला और मोस्ट इपोर्टेंट पॉइंट होता है स्टॉक सेलेक्शन अगर आपने सही स्टॉक का स्टॉक्षन नहीं किया तो आप कुछ भी कर लो आप लॉस में ही रहोगे इस लिए इस वीडियो हम देखेंगे कि आप इंट्राडे और बीटीस्ट ट्रेइनिंग के लिए कैसे सही तरीके से स्टॉक का सेलेक्शन कर सकते हो और उसके लिए हमारे पास स्कैनर वे अब लेवल है उस स्कैनर के जरीए आप काफी आसानी स स्टॉक का सेलेक्शन कर सकते हो तो यहां पर एक और चीज़ आपको फोकस करना है हम मोमेंटम स्टॉक्स की उपर फोकस करें यह जिस स्टॉक में मोमेंटम हो इससे हमें फाइदा क्या होगा तो यहां पर एक एक्जांपल के तुरू बताना चाहूंगा आपने कभी बाइस कि दिर और आगे चलता हुआ देखता है यह निए उसमें जो मोमेंटम है उसके साथ वो कुछ और आगे चलता है ऐसे बाइक में आप जब बाइक स्पीड पे उस टाहिं पर बंद कर दो उसके बाद भी आपको कुछ दूर आगे तक जाता हुआ दिखेगा तो वो क्यों जाता मौका मिल जाता उस स्टॉक से निकलने का इसलिए इस वीडियो हम factor करेंगे कैसे हम मोमेंटम है utilizing कर सके और हम उसी मोमेंटम को फाइन करेंगे चलिए श्टार्ट करते हैं यहां पर हम सबसे पहले देखेंगे कि हम स्टॉक्स को कैसे फाइंड करें उसके लिए कुछ क्वेटेरिया है और उसके लिए हमने अल्वेडी स्कैनर का यूज किया है तो यहां पर हम स्कैनर पर आना चाहेंगे चार्टिंग के वेबसाइट पर आ गए है और यहां पर हमने एक वेडिमेड स्कैनर फाइंड किया है जिसका नाम है रिकवरी फ्रॉम इंट्राडेलो यनि उस पार्टिकुलर स्टॉक्स का रिकवरी होगा कहां से इंट्राडे के लोईस्ट पॉइंट से वो रिकवर करके उपर निकलेगा उस पार्टिकुलर स्टॉक्स में हमें मोवेंटम देखने को लेगा और उसी में हम ट्रेडिंग करके प्रॉफिट बना सकते हैं इंट्राडेल लेवल के वेशिस पे और बीटी स्ट के वेशिस पे लेकिन यहां पर हमें दो और क्वेटेरिया फाइंड करन अचाहिए दूसरा क्वेटेरिया क्लोज भी आपका ग्वेटर दन और एक्वर टो प्रिविश्केंडल यह नहीं प्रिविश्केंडल का जो भी क्लोजिंग पॉइंट है उसके बराबर या फिर उससे उपर क्लोजिंग होना जाय दो सिंपल क्वेटेरिया है कि हाइपर आज के देट के कोरिंग वह मिला है मुझे यहां पर देख सकते हैं दीपक नाइट वेट के काफी बहत्वीने स्टॉक्स है और यह फंदमेंटली भी काफी स्टॉंग स्टॉक्स है और अभी पार्टिक्लर सिट्वेशन में इसका डिमांड भी अच्छा खासा है तो अब हम द आफ हो रहा हूं कि हम इंट्रमाटे ट्रिडिंग कैसे कर सकते हैं मैं आपको सारह कुछ एकस्पेरएन करूंगा और यहां पर एक दिन पहले स्टॉक कों कर सकते हैं यह कल के सकत हां skincare के यह उखकर you कर सकते हैं recovery from intraday low, ठीक है, intraday low से हमें recovery चाहिए, और last trading session यहनी Friday की अगर हम बात कर लें, तो देख सकते हैं, यहाँ पर intraday low यह है, और intraday low से यह जवर्दस recovery दिखाया, और इससे काफी ऊपर closing दिखाया, यहनी intraday low की बात करें तो 1760 intraday low और closing लगवग यह आपका 1860 करीब दिया, यहनी intraday low से यह लगवग आपका 100 point का upside move दिखाया, और percentage में यहाँ पे आप calculate करी सकते हैं, कितना जवर्दस recovery दिखाया from intraday low, यहनी पहला point satisfy होगया, दूसरा, हमने जो scanner run किया था, उसमें क्या चाहिए था, previous candle के high से उपर closing हो, और previous candle के closing से भी उपर closing हो, तो यहाँ पे हमने जो scanner run किया था, उसमें पहला point किया था, पहला point था, जो अभी candle form हुआ, उसका high previous candle के high से उपर हो, तो previous candle का high आपका यह रहा, और इसका high यह रहा, यहाँ इस condition को satisfy किया, दूसरा, जो closing दे, वो previous candle के closing से उपर closing दे, previous candle closing आपका यहाँ पर है, और scanner closing यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ जो दोनों scanner का quality area था, वो यहाँ पर satisfy होता हुआ दिखा, यह आपको यह चीज manually find नहीं करना, लेकिन जो stocks वो filter करके देगा, उसके बाद आपको verify करना है, कि वाकई ऐसा है या फिर नहीं है, यहाँ आपको verify कर लिया, दोनों condition को satisfy कर रहा है, अब क्या होगा, दीपक नाइटवेट हमारे लिए क्या बन जाएगा, intraday stocks बन जाएगा, कब Monday के लिए नेक्स trading session, यहाँ पर अगर हम बात कर लें, तो 13 June के लिए यह हमारे लिए जबरदस्त क्या बन जाएगा, intraday stocks, यहनी 13 June को यहाँ पर हम intraday trading कर सकते हैं, अब कैसे कर सकते हैं, क्या quittery होगा, कहाँ पर हम entry लेंगे, कहाँ पर stop loss होगा, कहाँ पर target price होगा, वो सब कुछ मैं आपको explain करा, लेकिन यहाँ पर हमने कितने simple तरीके से, सिर्फ एक scanner यूज़ करके हमने intraday stocks find कर लिया, और scanner का link इस video के description मिल जाएगा, उस link पर click करते ही, आपको scanner मिल जाएगा, और आप चाहो तो इसके basis पर BTSD trade भी ले सकते हैं, आप देख सकते हैं, closing से 10-15 मिनट पहले, अगर same condition को satisfy कर रहा है, तो क्या करेंगे, हम यहाँ पर market closing से पहले भी buy कर सकते हैं, BTSD trading के लिए, यह काम आप market closing से 10-15 मिनट पहले भी कर सकते हो, पहले भी आप scanner को run कर सकते हो, और कभी-कभी यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है, कि उस scanner के basis पर आपको कोई stocks देखने को ना मिले, तो आपको घबरान नहीं है, जब भी stocks देखने को मिलेगा, उस stocks में आप intra rate trading कर सकते हैं, और उसका accuracy level बहुत ज़्यादा high रहेगा, तो अब यहाँ पर मैं आपको सारा कुछ systematic बता था, कि entry point क्या होगा, stop loss और target price क्या होगा, अगर हम यहाँ पर next trading session यहीं, 13 June को इसमें trading करते हैं तो, तो यहाँ पर हम entry point, target, stop loss, fine करेंगे, लेकिन उससे पहले मैंने आपको एक और चीज़ बताया था, कि यहाँ पर हम momentum stocks को pick करेंगे, तो हमने चेक किया ही ने कि यहाँ पर momentum है या नहीं है, तो चलिए सबसपहले हम momentum को चेक करते हैं, तो जैसे जैसे मैं सारा कुछ step by step चेक कर रहा हूँ, आपको भी वैसे step by step चेक करना, तब जाके आपको सही तरीके से into our stocks find कर पाएंगे, और यह आप next day के लिए find कर पाएंगे, तो आपको research करने का अच्छा खासा time मिलेगा, अच्छा खासा मौका मिलेगा, इसलिए आप यह सारा कुछ research खुद से भी करना है, सिर्फ मेरे बड़ो से या फिर किसी और के research के बड़ो से काम नहीं करना, अगर आपको stock market में लंबे समय तक टिकना है, तो आपको किसी और से help देने की जववत नहीं है, तो आपको अपना दिमाग का इस्तेमाल करना, और वही चीज आपको profit बना के देगा, क्योंकि आपको loss होगा, उससे मुझे ज़्यादा कोई फर्क नहीं परने वाला, नहीं किसी और को फर्क परेगा, फर्क परेगा सिर्फ आपको इसलिए, आपको थोरा सा सतर कोगे trading करना होगा, तो यहाँ पर देखिए, अब हम अगले step पे आते हैं, momentum stocks higher नहीं है, सबसे पहले, price यहाँ पर नीचे आया, और यहाँ पर buyers active देखिए, यहनि जबरदस्त reversal देखने को मिला है, जो candlestick हमने find किया, उससे एक candle पहले भी, और यहाँ पर अगर हम एक straight line draw करते हैं, तो हमने क्या देखा, इससे पहले भी यहाँ पर हमें support level देखने को मिला है, मतलब यहाँ पर जो reversal देखने को मिला है, वो कहां से, वो एक crucial support level से हमें reversal देखने को मिला है, और यह एक सही time रहता है, momentum stocks find करने का यह नहीं, यहीं से stocks में momentum आता है, उसकी बाद, उसका अगला candle भी क्या दिखाया कि buyers यहाँ पे बहुत ज़्यादा aggressive हो गए मतलब यहाँ पे आपको समझना है price आपका नीचे side की तरफ आ रहा है मतलब इस particular region में जो seller है वो बहुत ज़्यादा strong थे जैसे price यहाँ पे आया यह seller क्या हो गए यह sellers आपके कमजोर हो गए है और जैसे sellers कमजोर हुए buyers ने यहाँ पे मोर्चा समाला है और buyers ने market को take over किया है और जैसे buyers ने market को take over किया buyers बहुत ज़्यादा aggressive हो गया और पहला candle ही support को touch करते हैं यहाँ पे closing दिया दूसरा candle जो एक और zone था हमारा छोटा सा hurdle जो उन बहुन सकते हैं इसको भी break करते हैं इसके उपर निकल गया है यानि इस stocks में हमें previous दो दिन से जब अदर्स momentum देखने को मिल वा है और जो भी hurdle था sellers के दोबारा वो सारा hurdle क्रोस करते हुए यह उपर निकल गया है और से momentum हम आगे भी देख सकते हैं अगर global बहुत जादा कुछ negative नहीं आता है तो और last trading session देख सकते हैं निफ्टी आपका जब दर्स गिरावट दिखाया था उतना जब दर्स गिरावट के बाब जूद भी यह particular stocks आपका एक जब दर्स ग्वीन केंडल का formation किया वापस से मैं आपको इसको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ देख सकते हैं फ्राइडे को निफ्टी ने अच्छा कासा एक से तेर्र परसेंट का किरावट दिखाया था और बहुत सारा stocks negative में था उसके बाप जूद में यह particular stocks इतना जब दर्स ग्वीन केंडल का formation किया है और intraday low से recovery दिखाया है यह दिखाया है कि stocks में momentum है और हमने सही momentum stocks को pick किया यह नहीं यहाँ पे जो जो point हमें देखना था वो सारा point को यह satisfy कर रहा अब यहाँ पे हम entry point stop loss target price find करते है तो यहाँ पे अब हम धीपक night wait के 5 minute के chart पे आगे 5 minute के chart पे क्यों आए क्योंकि जो intraday trading करते हैं हम mostly 5 minute के chart पे ही करते है तो यहाँ पे हमें entry कहाँ पे लेना अगला candle जैसे ही आपका open हो ज़्यादा gap up या gap down हो जाए तो फिर आपको छोड़ देना एक range के बीच में open हो तो फिर आपको क्या करना जैसे ही candle open होगा 5-10 minute के बाद आपको यहाँ पे buy side की तरफ entry ले लेना ठीक है? entry point के लिए entry कम avoid करना either ज़्यादा यह gap down ले ले या फिर ज़्यादा gap up ले ले तो फिर आपको entry छोड़ देना फिर आपको यहाँ पे buy side की तरफ entry नहीं लेना अगर यह आपका जहाँ पे closing दिया हो उसके आसपास या थोड़ा बहुत उपर नीचे open होता है तो फिर आप 5-10 minute wait करके आप buy side की तरफ जा सकते हैं या फिर entry के साथ भी आप buy side की तरफ जा सकते हो तो पहला point जो हमारा entry point हा वो clear होगा है दूसरा SL SL के लिए भी यहाँ पे हमने indicator यूज किया है यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने VWAP का इस्तेमाल किया है और यह blue color का line आपको क्या है यह आपका VWAP है तो एक stop loss के लिए wait win point है VWAP इसको आप as a stop loss use कर सकते हैं अभी यहाँ पे है और next day जब market open होगा तो VWAP कहाँ पे रहेगा उसके coating आप अपना stop loss sit कर सकते हैं और VWAP के साथ ही आप stop loss को trail करके भी उपर ले जा सकते हैं तो हमारा entry point SL clear होगी है दूसरा target pace टागेट पैस के लिए क्या करेंगे previous जो भी highest point बहेगा हम थोरा सा drag करके पीछे चलते हैं उसको हम as a target pace के रूप में इस्तेमाल करेंगे तो अभी के लिया से देखें तो सबसे उपर आपका इसके करीब है यानि 18,080 यह क्या बन जाएगा आपका target 1 बन जाएगा उसके बाद जो अगला hurdle रहेगा लगभग आपका 1900 करीब है तो यह आपका target 2 बन जाएगा इसी तरह यह साब यहाँ पर अपना stop loss, entry point, target price काफी आसानी से into a day level के basis फाइन कर सकते है और यहाँ पर आपको काफी अच्छा opportunity मिलता है आपके पास पूरा एक दिन का time होता है कि आप आराम से research किजिए और जो भी strategy setup करना है कहाँ पर stop loss रहेगा market, gap up open होगा तो क्या करेंगे, gap down open होगा तो क्या करेंगे तो सारा कुछ आप देखके अच्छे से research करके फिर आप तैयारी के साथ उतरोगे फिर आप confidence के साथ जो भी positions लेना वो ले सकते हो अगर by chance loss भी होता है या फिर गलत भी करते हो तो आप उस गलती से सीखोगे और जो गलती हुआ है उसको आप दुबारा दोहरा होगे नहीं इससे profit making chances increase हो जाएगा इस तरीके से आप इंडवाटे के लिए एक between stocks find कर सकते हैं तो उमीद होगा कि आपको ये concept यहां पर समझ में आया गया होगा और बहुत सारे लोगों को इससे help मिले वाला है इसके हम यहां पर उमीद कर रहे है तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इंकवेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जोड कीजिए और साथ इसाथ बिल आइकन को जोड दबा दीजिए ताकि इस तरह के वीडियो और गरम आगे और भी बनाए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को मिस ना करें सो मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैहिन